आस्ट्रेलिया की एलिस पेरी दुनिया की समसे प्रसिंद महिला खिलाडियों में से एक मानी जाती है उनकी लोक्रियता पूरी दुनिया में है कई लोग उनके खेल के दिवाने हैं तो कई लोग उनकी खुमसूर्ती के दिवाने हैं उनकी दिवानिगी की लिस्ट काफी लंबी है जोनमें काई भारती क्रिकेटर भी शामिल है जो एली स्पेरी के दिवानी है कुछ समय पहले भारत के एक क्रिकेटर ने इसका खुलासा भी किया था तो आईए जानते हैं आज इस वीडियो में कि कौन था वो भारतिय खिलाडी जो एलिस पेड़ी की खुबसूरती पे मर में था पर उससे पहले चानल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को इन तक देखना और लाइक और शेर करना ना भूल दो दरसल पूर्व भारतिय क्रिकेटर मुरली विजय ने 2020 में इंस्ट्रक्राम चैट के दौरान कहा था कि वो एलिस पेड़ी को डिनर डेट पर ले जाना चाहते हैं वो बहुत खुबसूरत है इस बारे में जब पेड़ी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर पैसे मुरली विजय दे रहा है तो बेशक वो जाना चाहिए हाला कि बार में दोनों डेट पर नहीं गए थे आपको बता दे कि एलिस पेड़ी की गिंती दुनिया की दिग्वज महिला क्रिकेटरों में की जाती है वो अस्ट्रिया की ओर से साल 2007 से अंतराष्ट्य क्रिकेट खेल रही है वो टी 20 और वन डे विश्व चांपियन की टीम में शामिल रह चुकी है वो टी 20 क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाली और 1000 रन बनाने वाली एक मात्र महिला क्रिकेटर है हाला कि आपको जानकर हैरानी होगी कि एलिस पेडी भले ही इस तमय दुनिया की महान क्रिकेटर है लेकिन एलिस पेडी क्रिकेट के पहले एक फुटबॉल क्लियर थी वो उस्ट्रिया के लिए फुटबॉल में भी विश्व कप जीत चुकी है वो क्रिकेट और फुटबॉल विश्व कप जीतने वाली एक मात्र खिलाडी है उमीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दे